गुड इवनिंग स्टूडेंट्स, मैं Suman YouTube channel IndiaOldDays में आपका स्वागत करती हूँ। आज हम इस वीडियो में सातवाहनों की जो शासन व्यवस्था है उसके बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे और साथ ही साथ सातवाहन कालीन जो भाषा साहित्य है उसके बारे में भी जानकारी प्राप्त करेंगे। तो देखिएगा, अपन लोगों ने पहले वाले वीडियोज़ में सातवाहन वंश का संस्थापक कौन था, यज्ञश्री सातकर्णी, वशिष्ठपुत्र पुलुमावी, गौतमीपुत्र सातकर्णी, सातकर्णी सातकर्णी प्रथम, इन सब के बारे में जानकारी प्राप्त कर ली थी। तो पहले वाले वीडियोस आप प्लेलिस्ट में जाके देख सकते हैं और हम जो भी वीडियो बना रहे हैं वो एग्ज़ाम की दृष्टि से बहुत ही महत्वपूर्ण होते हैं, इसलिए आप लोगों ने यदि हमारे YouTube channel IndiaOldDays को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें ताकि आपको एग्ज़ाम की दृष्टि से महत्वपूर्ण जानकारी प्राप्त हो सके, ठीक है। और बेल आइकन दबाएं ताकि आपको नए नोटिफिकेशन मिलें और आप एग्ज़ाम की तैयारी अच्छे से कर सकें, ठीक है। तो चलिए देखते हैं सातवाहन कालीन स्थापत्य कला। सबसे पहले है स्तूप। सातवाहन सम्राटों की धार्मिक सहिष्णुता की नीति से दक्षिण भारत में बौद्ध कला को बहुत अधिक प्रोत्साहन मिला। इस समय नए स्तूपों का निर्माण हुआ तथा प्राचीन स्तूपों का जीर्णोद्धार किया गया, अर्थात उनको नया किया गया, उनमें जो टूट फूट थी उसको सही किया गया, सुधारा गया, ठीक है। स्तूप का शाब्दिक अर्थ है किसी वस्तु का ढेर। स्तूप का विकास ही संभवतः है मिट्टी के ऐसे चबूतरे से हुआ जिसका निर्माण मृतक की चिता के ऊपर अथवा मृतक की चुनी हुई अस्थियों के रखने के लिए किया जाता था। गौतम बुद्ध के जीवन की प्रमुख घटनाओं, जन्म, संबोधि, धर्मचक्र प्रवर्तन तथा निर्वाण से संबंधित स्थानों पर भी स्तूपों का निर्माण हुआ। स्तूप के चार भेद हैं: शारीरिक स्तूप, पारिगो पारिभोगिक स्तूप, उद्देशिका स्तूप और पूजार्थक स्तूप, ठीक है ना। तो स्तूप के चार भाग कौन कौन से हैं? शारीरिक स्तूप, पारिभो पारिभोगिक स्तूप, उद्देशिका स्तूप और पूजार्थक स्तूप। स्तूप एक गुंबदाकार भवन होता है होता था जो बुद्ध से संबंधित सामग्री या स्मारक के रूप में स्थापित किया जाता था। सम्राट अशोक ने भी स्तंभ बनवाए थे। सांची के स्तूप का पता सन 1818 ईस्वी में जनरल टायलर ने लगाया था। विश्व प्रसिद्ध बौद्ध स्तूपों के लिए जाना जाने वाला सांची विदिशा से चार मील की दूरी पर 300 फीट ऊंचा पहाड़ी पर स्थित स्तूप है, ठीक है। प्रमुख स्तूप कौन कौन से हैं वो देखिएगा। अमरावती का स्तूप, नागार्जुनी कोंडा का स्तूप, और इन दोनों स्तूपों के बारे में हमने आगे आपको वीडियो आप आप लोगों के लिए वीडियो बनाया हुआ है, तो आप वहाँ पे इनकी इंफॉर्मेशन देखिएगा। अगला आता है चैत्यगृह व विहार।
पर्वत गुफाओं को खोदकर गुहा विहार बनवाए जाते थे। प्राकृतिक गुफाओं में निवास करने की परंपरा आदिम युग से ही शुरू हो गई थी। आगे जाकर पत्थरों को काटकर तराशा जाने लगा और अपने निवास के लिए मनुष्य ने उन्हें शिलागृह का रूप दे दिया। राजगृह में स्थित सोंड भंडार और सप्तपर्णी गुफाएं भिक्षुओं के आवास के लिए भी बनाई गई थी। ठीक है, बिहार में बिहार में ही बराबर और नागार्जुन पहाड़ियों को काटकर अशोक और उसके पुत्र दशरथ ने आजीवक संप्रदाय के साधुओं हेतु निवास हेतु गुफाओं का निर्माण करवाया था। ये भी हम आपको पहले पढ़ा चुके हैं। इसी परंपरा की अगली कड़ी बौद्ध चैत्यों के रूप में पश्चिमी और दक्षिणी भारत में देखी जा सकती है। चैत्य पूजा भवन थे, इसलिए उनमें स्तूप का होना आवश्यक था। विहार बौद्ध भिक्षुओं के आवास के लिए बनाए जाते थे, इसलिए उनमें स्तूप का होना आवश्यक नहीं था। ठीक है, प्रमुख चैत्य एवं विहार देखिएगा कौन कौन से थे, इनके बारे में हम आपको पहले बता चुके हैं, आप वहाँ पे इनकी डिटेल देखिएगा। ठीक है, तो प्रमुख चैत्य एवं विहार कौन कौन से? भाजा, भाजा, कोंडाने, पीतलखोरा, अजंता, वेडसा गुफाएं, नासिक की गुफाएं, कार्ले की गुफाएं, कन्हेरी की गुफाएं और पूर्वी भारत के विहार। ठीक है, अब देखिएगा सातवाहनों की भाषा एवं साहित्य का इतिहास क्या था। सातवाहन काल में महाराष्ट्रीय प्राकृत भाषा दक्षिणी भारत में बोली जाती थी। यह राष्ट्रभाषा थी। सातवाहनों के अभिलेख इसी भाषा में लिखे गए थे। तो कई बार क्वेश्चन पूछ लेते हैं कि सातवाहनों के अभिलेख कौन सी भाषा में है, वो है आपकी महाराष्ट्रीय प्राकृत भाषा। सातवाहन नरेश स्वयं विद्वान, विद्या प्रेमी तथा विद्वानों के आश्रयदाता थे। हाल नामक राजा एक महान कवि था जिसने गाथा सप्तशती नामक प्राकृत भाषा के श्रृंगार रस प्रधान गीति काव्य की रचना की थी। तो गाथा सप्तशती की रचना किसने करी थी? हाल नामक राजा ने। ठीक है, इसमें कुल 700 आर्य छंदों का संग्रह है जिसका प्रत्येक पद्य अपने आप में पूर्ण तथा स्वतंत्र है। इस प्रकार इसके पद्य मुक्तक काव्य के प्राचीनतम उदाहरण हैं। हाल के दरबार में गुणाढ्य तथा सर्ववर्मन जैसे उच्च कोटि के विद्वान निवास करते थे। तो हाल नामक राजा था, उसके दरबार में गुणाढ्य तथा सर्ववर्मन नामक जो उच्च कोटि के विद्वान थे वो निवास करते थे। गुणाढ्य ने वृहत कथा नामक ग्रंथ की रचना की थी। यह मूलतः पैशाची प्राकृत भाषा में लिखा गया था तथा इसमें करीब एक लाख पद्यों का संग्रह था, परंतु दुर्भाग्यवश यह ग्रंथ आज हमें अपने मूल रूप में प्राप्त नहीं है। इस ग्रंथ में गुणाढ्य ने अपने समय की प्रचलित अनेक लोक कथाओं का संग्रह किया है। ठीक है, तो जो हाल नामक राजा था उसने गाथा सप्तशती की रचना करी तथा हाल के दरबार में गुणाढ्य नामक एक विद्वान था जिसने व्रत कथा नामक ग्रंथ की रचना की थी, जो पैशाची प्राकृत में लिखा गया ग्रंथ है। अनेक अद्भुत यात्रा विवरणों तथा प्रणय प्रसंगों का इस ग्रंथ में विस्तृत विवरण मिलता है। सर्ववर्मन ने कातंत्र नामक संस्कृत व्याकरण ग्रंथ की रचना की थी। तो जो सर्ववर्मन नामक विद्वान था उसने कातंत्र नामक संस्कृत व्याकरण ग्रंथ की रचना की थी। व्रत कथा के अनुसार कातंत्र की रचना का उद्देश्य हाल को सुगमता से संस्कृत सिखाना था। इसकी रचना अत्यंत सरल शैली में हुई है। इसमें अति संक्षेप में पाणिनीय व्याकरण के सूत्रों का संग्रह हुआ है। ऐसा प्रतीत होता है कि इस समय संस्कृत भाषा का भी दक्षिण में व्यापक प्रचार था। वृहत कथा से ज्ञात होता है कि हाल की एक रानी मलयवती संस्कृत भाषा की विदुषी थी। उसी ने हाल को संस्कृत सीखने के लिए प्रेरित किया था, जिसके फलस्वरूप कातंत्र की रचना की गई थी। कन्हेरी के एक अभिलेख में एक सातवाहन रानी संस्कृत का प्रयोग करती थी। इस प्रकार सातवाहन युग में दक्षिणी भारत में प्राकृत तथा संस्कृत दोनों ही भाषाओं का समान रूप से विकास हुआ था। तो इस वीडियो में हमने सातवाहन कालीन जो स्थापत्य कला है, चैत्य, विहार, स्तूप और आपके इनकी जो भाषा और साहित्य थे, इनके बारे में जो इम्पोर्टेंट बातें थी वो हमने पढ़ी यहाँ पर। इसी प्रकार आप बने रहें हमारे YouTube channel IndiaOldDays से।